हम कॉमर्शलाइज नहीं गए, बट जब भी जाएंगे धमाका करेंगे मार्केट में। बस पेटेंट और कॉपीराइट का हम लोग वेट कर रहे हैं।
With increasing crimes and frauds over internet, cybersecurity is the need of the hour, and an innovator named Mrityunjay Singh is working towards it. Let's find out all about it from the man himself.
मेरा नाम मृत्युंजय सिंह है, मैं पेशे से एक ethical hacker और फॉरेंसिक एक्सपर्ट हूँ और मैं फाउंडर हूँ VGM security का। और मैं जो टेक्नोलॉजी पे काम करता हूँ, जैसे बग बाउंड्री हो गया, वल्नरेबिलिटी असेसमेंट हो गया, इन सब चीज़ों पे मैं काम करता हूँ। और मेरा सात साल का एक्सपीरियंस है cyber security पे। मैंने बहुत सारे साइबर फ्रॉड, cyber crime जैसे केसेस को मैंने सॉल्व किया है। अब हम आते हैं प्रॉब्लम्स पे। जनरली आज के डेट में इस डिजिटल वर्ल्ड में जनरली प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम आते हैं मैम, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि अगर कोई ब्लैक हैट hacker आपकी वेबसाइट को, आपके आइडेंटिटी को लॉस करने आता है, हैक करने आता है, तो सबसे पहले अपनी आइडेंटिटी को हाइड करता है। वो अपनी आइडेंटिटी हाइड करने के लिए प्रॉक्सी यूज करता है, वीपीएन यूज करता है और टोर ब्राउजर जैसी चीज़ों को यूज करता है, जिससे उसकी आइडेंटिटी हाइड कर हो जाती है। उसके बाद उसको कोई भी cyber security एक्सपर्ट, चाहे कोई पुलिस वाला हो, चाहे कोई cyber security एक्सपर्ट हो, चाहे कोई ethical hacker हो, उसको ट्रैक नहीं कर सकता, क्योंकि उसकी आइडेंटिटी ऑलमोस्ट हाइड हो चुकी है और उसकी आईपी जो होती है बम्प करते रहती है, कभी लंदन में, कभी यूके में, कभी यूएसए में, इन जगह जगह पे जाते रहती है। तो इन सब जैसे hackers को ट्रैक करना बहुत मुश्किल होता है। एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये हो गई। अब दूसरी प्रॉब्लम हम बात करते हैं कि एक वेबसाइट ओनर्स जो होते हैं, जो सॉफ्ट स्टार्टअप्स होते हैं, जो वेबसाइट ओनर्स होते हैं, उनको एक प्रॉब्लम फेस होती है, उनकी वेबसाइट पे स्पैमर्स आते हैं, बॉट्स आते हैं, जिससे उनकी वेबसाइट की रैंकिंग नीचे डाउन हो जाती है। ये कौन करता है? उनकी कंपटीटर्स करते हैं, उनकी रैंकिंग को नीचे गिराने के लिए। ये एक जैसी प्रॉब्लम है जिसे ब्लैक हैट hackers को ट्रैक करना, वेबसाइट को रैंकिंग को ऊपर करना, इन, इन सब चीज़ों को लेके। अभी तो प्रॉब्लम हो गए, इसका सोल्यूशन, सोल्यूशन क्या था? पहले इसका सोल्यूशन ये था कि जनरली किसी की वेबसाइट हैक हो जाती थी तो क्या करते थे, कोई आईटी कंपनी किसी ethical hacker को, cyber security एक्सपर्ट को उन लोग हायर करते थे, उनके मुताबिक वो पेमेंट करते थे। उसके बाद वो hackers क्या करते, उनकी डेटा की रिकवरी करते थे, उनकी वेबसाइट को सही करते थे। ये एक था कि मतलब मनमौजी, मतलब मैं अपना एग्जांपल दूं तो जनरली मैं लाख, दो लाख, तीन लाख रुपए चार्ज करता था किसी की वेबसाइट को सही करने के लिए। बट मैंने इस प्रॉब्लम को फेस किया, क्यों ना ये तो बड़ी कंपनी तो पैसे देने के लिए हैं, दे सकती हैं, बट जो स्टार्टअप्स कंपनी है, जो छोटे कंपनी है, वो इतने पैसे कभी नहीं दे पाएंगे। इसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेके आया है VGM security. VGM security एक सॉफ्टवेयर सोल्यूशन है, software as a service solution है, जो क्या करता है, आपकी वेबसाइट को सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। कैसे? आपको कुछ नहीं करना है, VGM security पे जाके हमारे लाइसेंस को परचेज करना है। लाइसेंस मिलने के बाद अपने डोमेन से उसको कनेक्ट कर देना। डोमेन से कनेक्ट होने के बाद हमारे, अब उसके बाद आपकी वेबसाइट की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी हमारी हो गई। उसके बाद क्या होता है, कि आपकी वेबसाइट पे कोई भी विजिट करेगा, लाइक कोई कोई इन, इन यूजर विजिट कर रहा है, कोई ट्रैफिक विजिट कर रहा है, कोई ब्लैक हैट hacker विजिट कर रहा है, कोई cyber security विजिटर विजिट कर रहा है आपकी वेबसाइट को, तो उसका A to Z information website owner के पास होगी। लाइक कि जो बंदा हमारी वेबसाइट पर विजिट किया है उसका उसका नाम क्या था, कौन से ब्राउजर से आया है, कौन से डेट को आया है, कौन से टाइम को आया है, कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम से आया है, तो मतलब एक एक इन्फॉर्मेशन रहेगी। और सबसे जो बड़ी प्रॉब्लम थी वेबसाइट hacking, जो अपनी आइडेंटिटी को हाइड करके की जाती थी। तो इसमें क्या करते हैं कि आप अपनी, हमारा सॉफ्टवेयर क्या करता है, अगर कोई बंदा अपनी आइडेंटिटी जैसे लाइक प्रॉक्सी यूज करके आ रहा है, वीपीएन यूज करके आ रहा है, टोर यूज करके आ रहा है, अपनी आइडेंटिटी को हाइड करके आ रहा है, तो हमारा सॉफ्टवेयर उसको डिटेक्ट कर लेता है और उसको वेबसाइट पर विजिट करने से पहले ही उसको रोक देता है, आपको हमारी इस वेबसाइट पर विजिट नहीं कर पाता है। अब दूसरे ऑप्शन है कि अगर कोई बंदा अपनी आइडेंटिटी बिना हाइड किए आपकी वेबसाइट को हैक करने आता है तो ईजिली पाँच से दस मिनट के अंदर ट्रैक हो जाए, क्योंकि उसका आईपी एड्रेस हमारे सर्वर में स्टोर हो जाता है। तो ये कोई भी ब्लैक हैट hacker कभी भी गलती नहीं करेगा। सॉफ्टवेयर हमारा कैसे काम करता है, ये यूजर पैनल, तो उसके लिए हम यहाँ पे डेमो एडमिन पैनल पर क्लिक करते हैं। सॉफ्टवेयर हमारा एडमिन पैनल खुल जाता है, security security dot VGM security dot com. अभी हमारा सर जो पैनल आप देख रहे हो ना, यूजर पैनल है, जो वेबसाइट हमारा जो इंड कस्टमर जो परचेज करेगा हमसे लाइसेंस, वो उसको ऐसा एक डैशबोर्ड मिलेगा। वहीं से क्या करेगा, अपनी वेबसाइट का कंप्लीट मैनेजमेंट करेगा कि उसकी वेबसाइट पे कितने अभी तक अटैक्स हुए हैं, कितने बैड बोट आए हैं, कितने प्रॉक्सीज आए हैं, कितने स्पैमर्स आए हैं, इस सब नंबर में डेटा उसको दिखेगा। उसके बाद ये सारा बैड बॉट्स, प्रॉक्सी, स्पैमर्स का नंबर भी यहाँ पे आप देख सकते हो। यूजर के पास राइट है कि वो अपनी वेबसाइट को किसी फीचर्स को ऑन कर सकता है, ऑफ कर सकता है, या फिर बैड बोर्ड देख सकता है। मैंने कुछ सारे फीचर्स को ऑफ करके रखे हुए हैं। ये मतलब एक डेमो पैनल है, यूजर को इन कस्टमर जो परचेज करने आएगा वो पहले हमारा सॉफ्टवेयर का डेमो देखेगा, उसके बाद वो परचेज करेगा। उसके लिए एक सबसे बड़ी खासियत है, अब सबसे I P white list में आते हैं। इसकी खासियत सर यहाँ पे आप भी डिसाइड कर सकते हो कि आपकी वेबसाइट पे कौन से बंदा कौन से शहर से विजिट करेगा। मान लो कि अपनी A B C dot website user बनाता है तो चाहता है कि मेरी वेबसाइट पे सिर्फ इंडियन यूजर आए, बाकी किसी कंट्री से हमारे वेबसाइट पर नहीं, पाकिस्तान से आए, नेपाल से आए, तो पाकिस्तान की आईपी को चाहे तो पाकिस्तान कंट्री को बैन कर देगा, तो उसकी वेबसाइट पाकिस्तान में नहीं खुलेगी और दूसरे शहरों देशों में नहीं खुलेगी। वो चाहता है कि बंदा यूके में ना खुले तो यूके में नहीं खुलेगी, तो ये बंदा वहाँ से इंडियन कस्टमर डिसाइड कर सकता है, उसके पास राइट है, उसके पास पावर है। उसके बाद आते हैं वार्निंग पेज। अगर आपकी वेबसाइट पे कोई बंदा कोई hacking करने की कोशिश करता है इन कस्टमर पे, तो उसको ऐसे ऐसे वार्निंग्स मिलेंगे, प्रॉक्सीज के, स्पैमर्स के, बैंड आईपी के, बैंड कंट्री, ये बैंड कंट्री भी दिखेगा। अगर कोई बंदा विजिट कर रहा है बैंड कंट्री से तो उसका ऐसा नोटिफिकेशन मिलेगा। ये हमारे कुछ फीचर्स हैं जो मैंने ऑफ करके रखे हुए हैं, वो यूजर के पास राइट है, वो ऑन कर सकता है। ये फीचर्स हैं बैड बॉट्स के लिए, प्रॉक्सीज के लिए, स्पैमर्स के लिए। बंदा चाहता है, अगर इंड कस्टमर चाहता है कि हमारे वेबसाइट पर कोई प्रॉक्सी लगा के ना आए तो उसको ऑन कर सकता है, तो कोई प्रॉक्सी यूजर उसकी वेबसाइट पर विजिट नहीं करेगा और उसके बिना कोई बंदा hacking नहीं करेगा, कोई ब्लैक हैट hackers. ये फंक्शनलिटीज़ के लिए है कि उसकी वेबसाइट पर कितने फंक्शन हैं पीएचपी के, और पीएचपी कॉन्फ़िगर कर सकता है अपनी वेबसाइट पे कौन सा हाई है कौन सा लो है। यहाँ पे डिसाइड कर सकता है उसकी वेबसाइट पे कौन से दो ऐसी चीज़ें जो एकदम हाई लेवल पे उसको लो कर सकता है। मतलब ये हाई जो दो चीज़ दिखा रही है इससे हो सकता है कि हमारी वेबसाइट हैक हो जाए, तो ये वेबसाइट ऑनर को पता चल जाएगा तो उसको फिक्स कर सकता है यहाँ से। एक तरह का असेसमेंट है, ये लाइव ट्रैफिक का डेटा है। लाइव ट्रैफिक में एक एक इन्फॉर्मेशन रहेगी, आईपी एड्रेस रहेगा यूजर का, कंट्री रहेगा, browser, operating system, domain, page, date and time, और यहाँ पे एक्शन ले सकता है। चाहता है कि अगर वो बंदा यहाँ इसको विजिट किया तो एक्शन उसको थोड़ा ब्लॉक भी कर सकता है, अनब्लॉक भी कर सकता है, वो उसकी मर्जी है। तो बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं। तो सर ये विजिट एनालिसिस में आप देख सकते हो कि यहाँ पे कंप्लीट यूजर के पास कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होगी, उसके वेबसाइट पे जो बंदा विजिट कर रहा है वो कौन है, स्पैमर है, बॉट्स है, यूनिक विजिटर है, ये सब चीज़ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे उसको मिलती रहेंगी। यहाँ पे ग्राफ वाइज के डेटा भी है, नंबर के डेटा के थ्रू मिलती रहेंगी। तो ये सॉफ्टवेयर मतलब एक यूजर फ्रेंडली है। अब आते हैं एरर मॉनिटरिंग। एरर मॉनिटरिंग में यहाँ पे यूजर की वेबसाइट में कौन कौन सी एरर्स आ रहे हैं, ये वेबसाइट हमारा सॉफ्टवेयर उनको बता देगा। ये एरर्स आ रहे हैं, उनको हाइट फिक्स करने का तरीका भी बता देगा कि इसको आप फिक्स ऐसे फिक्स कर सकते हो। अब आते हैं sir H T access editor. Website में सबसे जो ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं एच टी एक्सेस फाइल के थ्रू आती हैं। तो मैंने एक यहाँ पे ऑप्शन दे दिया है कि एच टी एक्सेस फाइल को यहीं से आप मैनेज कर सकते हो। और आते हैं सबसे जो इंपॉर्टेंट पार्ट है यहाँ पे पोर्ट स्कैनर। पोर्ट स्कैनर एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है सर। पोर्ट स्कैनर से पता चलता है कि आपकी वेबसाइट में कौन से बग हैं, किस तरीके से कोई hacker आपकी वेबसाइट को हैक कर सकता है। अगर आपको देखिए यहाँ पे F T P, S S H यहाँ पे ओपन दिखा रहा है, अगर मैं इसको क्लोज कर दूंगा तो मेरी वेबसाइट एकदम सिक्योर हो जाएगी। मैंने इसको ओपन करके रखा हुआ क्योंकि कुछ फीचर ऐसे हैं जो ओपन करने की जरूरत पड़ते हैं। तो ये वेबसाइट यूजर को पता चल जाता है यहाँ से कि अगर ओपन है तो इसको क्लोज करके रखो आप, क्योंकि इससे वेबसाइट आपकी हैक हो सकती है। अब आते हैं सर हैशिंग। हैशिंग में यहाँ पे इंक्रिप्शन मोड है, दो सौ छप्पन है, दो सौ क्रिप्टो है, बहुत सारे तरीके यहाँ पे बनाए गए हैं कि अपने पासवर्ड को आप अलग-अलग तरीके से स्टोर कर सकते हो, उसको अलग-अलग फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकता है वो इंडिविजुअल जो हमारा हमारा लाइसेंस जिसके पास है। तो ये सर हमारा सॉफ्टवेयर का लाइसेंस था, हमारा सॉफ्टवेयर है, ऐसे हमारा काम करता है। ये हमारे बैक एंड फंक्शन है जो यूजर के पास मिलेगा। सबसे बड़ी जो स्टार्टअप्स की ज़्यादा प्रॉब्लम है ना, एक टीम और एक फंडिंग। और मैं अपनी प्रॉब्लम बताऊं, मुझे अगर फंडिंग की बात करें तो मुझे अटल इंक्यूबेशन सेंटर के सपोर्ट से मुझे फंडिंग मिला है, सी, सीड फंडिंग जो non refundable grant UP UP IT policy के थ्रू मुझे मिला हुआ। मेरा पेटेंट भी इन प्रोसेस में ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। अब मैं दूसरे स्टार्टअप, जैसे मैं अपने एग्जांपल लेता हूँ कि जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है टीम की। अब बनारस शहर में क्या होता है मैम कि टीम बनाना, अपनी टेक्नोलॉजी को डेवलप करने के लिए टीम बनाना सबसे इंपॉर्टेंट था, और टीम को फिर सैलरी देना, टीम सैलरी देने के लिए फंड होना चाहिए। तो स्टार्टअप इन्हीं दो जगहों पे मार खा जाते हैं। मैं जब स्टार्टिंग में जब अपने स्टार्टअप को लॉन्च किया, पहले मैं गवर्नमेंट जॉब में था, गवर्नमेंट जॉब रिजाइन करके जब मैं इसमें आया cyber security एक्सपर्ट था। फिर मैं जब अपनी स्टार्टअप कंपनी शुरू किया तो मुझे फंड का इशू नहीं था क्योंकि मेरे सैलरी मेरे पास बहुत थे, बट फिर भी मेरे फादर ने मुझे ट्वेंटी लाख रुपये मुझे बूटस्ट्रैप के थ्रू मुझे सपोर्ट किया था कि लो अपनी कंपनी स्टार्ट करो तुम। और मुझे उन्होंने कभी प्रॉब्लम नहीं हुई कि ठीक है तुम गवर्नमेंट जॉब छोड़ो जो, जो भी कर रहे हो। मैं बता दूं कि मैं उत्तर प्रदेश के सबसे आखिरी गाँव से बिलोंग करता हूँ, जो उत्तर प्रदेश और बिहार के आखिरी गांव है। वहाँ पे अभी भी ईमानदारी से बताऊं तो बिजली दिन भर नहीं आती है वहाँ पे, वहाँ पे दिन भर अभी भी बिजली नहीं आती है।
और मैं शायद मैं अपने डिस्ट्रिक्ट का पहला प्रोफेशनल hacker हूँ जो आज तक कि मैंने मोर देन टेन करोड़ के आसपास रुपए से भी ज़्यादा मैंने रिकवरी करी है, लोगों की हेल्प करे मैंने बिना पैसे के। जब मैं छोटा था तो मैं बचपन से बैक बेंचर रहा हूँ। मैं आगे वाली सीट अगर क्लास में खाली भी रहती तो मैं पीछे ही जाके बैठता था। तो मैंने क्या करा कि बीच में क्या हुआ, मैं टेंथ जब क्लास टेंथ जब पास आउट किया, मेरे पापा के सहयोग से मैं पास हुआ। मैं फिर से कह रहा हूँ बैक बेंचर था, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ मुझे आज तक नहीं आया, बट मुझे पता था कि मैं आईटी का किंग हूँ और मैं आज से hacking नहीं कर रहा हूँ, मैं hacking मैं ट्वेल्थ क्लास से कर रहा हूँ। मैं hacking, मेरी एक लड़ाई होगी छोटी सी, टेंथ क्लास में था, मेरे पिताजी जॉब करते थे रायपुर छत्तीसगढ़ में। मेरी एक लड़ाई होगी छोटी सी, मेरे पिताजी क्या करे कि लड़ाई से मतलब मैं लड़ाई करते रहता था, तो मेरे पिताजी मुझे ले गए अपने पास कि छोड़ो मम्मी के पास नहीं रहो, तुम मेरे साथ चलो शहर रायपुर चलो। पापा ने मेरे को वहाँ पे दो साल रखा इस तरह, बस अब कोई एडमिशन कुछ भी नहीं हुआ। बट पापा ने मुझे वहाँ पे छोड़ दिया था कि जो करना है करो, बट तुमको कुछ कुछ करना नहीं है, बस जॉब जाते थे शाम को आते थे। बट उसी दो साल के दौरान मैंने बड़े बड़े hacking मैंने सीख ली। मैं रायपुर में बड़े बड़े hackers का टच में आ गया था, अच्छी, बहुत अच्छी hacking करने लगी मैंने। मेरे सबसे पहले जो hacking थी रायपुर के जो इलेक्ट्रिक बसेस थी उसको मैंने हैक करी थी और फ्री में ट्रैवल करा काफ़ी दिन तक, कुछ दिन तक जेल में भी रहा। फिर मैं बाहर निकला, उसके बाद पिताजी को लगा कि नहीं इसको फिजिक्स केमिस्ट्री तो नहीं आता है, बट इस फील्ड में कुछ अच्छा कर सकता है। फिर पिताजी ने मुझे तैयारी कराई, मैंने एन I T qualify करा, बीटेक करा। बीटेक करते करते मैं प्रो प्रो लेवल का hacker हो गया था। प्रो लेवल इन सेंस मैंने बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन के लिए hacking करना, आ, मतलब और भी चीज़ें जो मैं बता नहीं सकता। वहाँ पे hacking करने के बाद फिर मेरी गवर्नमेंट जॉब लग गई वहाँ पे। जैसे बीटेक फाइनल ईयर में था तभी मेरी गवर्नमेंट जॉब लग गई साइबर सेल में। तो फिर मेरे को उसमें लगा कि मैं इसमें सक्सेस नहीं हूँ, मैं इसमें काम नहीं कर सकता। उसके रहते भी बहुत सारी कंपनी के लिए काम किया, जैसे T C S, Paytm, make my इन सब चीज़ों में बैक बाउंड्री किया, पैसे कमाया बहुत बैक बाउंड्री करके। फिर मुझे ऐसा लगा कि मुझे पढ़ना चाहिए और पढ़ना चाहिए। मैंने जॉब रिजाइन करी अपनी, पापा का जॉब खत्म हो गया था, पापा आ गए, मैं एक साल एक्स्ट्रा वहाँ पे रहा। फिर वापस मैं भी, अब मुझे लगा मैं मम्मी से बहुत दिन तक दूर रहा था, मैं बोला मैं घर चलता हूँ। मैं घर आया, घर आने के बाद सोचा करना क्या मुझे नहीं समझ में आ रहा था। बट मैंने एक प्रॉब्लम, मैंने जो प्रॉब्लम जो मैंने फेस करी थी कि मुझे जब किसी के लिए hacking करनी होती थी ना, मैं पहले ब्लैक हैट hacker था, तो मैं क्या करता था, अपनी आइडेंटिटी को हाइड करता था, अपनी आइडेंटिटी हाइड करता था, उसके बाद किसी के लिए hacking करता था। क्योंकि मैं अपनी आइडेंटिटी हाइड नहीं करता तो सामने वाला मुझे पाँच मिनट के अंदर ही ट्रैक कर लेता। और एक छोटा सा और एग्जाम्पल दूंगा कि आ, सब जब हमें जॉब की ज़रूरत थी, साइबर सेल की जॉब मुझे कैसे लगी, मुझे पांच बंदे मेरे साथ hacking करते थे। हमने क्या करा, जब बीटेक कंप्लीट करा तो रायपुर में एक चौक है जिसको कहते हैं घड़ी चौक। घड़ी चौक बहुत बड़ा चौक है, वहाँ पे मोर देन सौ से ज़्यादा कैमरे लगे हुए हैं। हमने प्लान करा इस कैमरे को हैक करेंगे हम लोग टेस्ट करने के लिए, और जो टेक्नोलॉजी हमने यूज की थी हमारे गुरुजी ने हमें सिखाया था, उस गुरुजी के पास वो टेक्नोलॉजी थी उस कैमरे को हैक करने के लिए। हमने कैमरा हैक कर लिया।
उसके बाद कैमरा हैक करने के बाद टाइम हम लोग का ख़राब था, किसी ने एटीएम लूट लिया वहाँ पे। वो हम लोग से कोई मतलब नहीं था, वो ब्लेम हम लोग के ऊपर आ गया कि मतलब वो बड़े गुरुजी हमारे बहुत फेमस थे वहाँ पे। तो गुरुजी जैसे सिस्टम पे बैठे देखने के लिए उनको पता चल गया कि टेक्निक तो जिनको मैंने सिखाया उन्हीं उन्होंने किया है। हमने कैमरा तो हैक किया था बट हमने एटीएम नहीं लूटा था। हमने विश्वास दिला दिया कि हमने कुछ नहीं किया। हम लोग का जो मोटिव था कैमरा हैक करने का कि हम लोग पकड़े जाएंगे ना तो हमें पक्का जॉब का ऑफर आएगा, अब वही हम लोग के साथ हुआ। वहाँ के पुलिस ने डिपार्टमेंट से ऑफर आया कि ठीक है तुम लोग हम लोग के लिए काम करो। सब बंदे अलग अलग डिपार्टमेंट में चले गए, सबको जॉब मिल गया। उसके बाद सब उसमें गवर्नमेंट जॉब में चले गए। उसके बाद छः महीना सात महीना कोई जैसे जॉब किया, लेकिन सबको लगा कोई बंदा फिर वापस टीसीएस में चला गया, कोई बड़े पैकेज में, कोई यूएस चला गया। मुझे लगा कि मुझे स्टार्टअप करना चाहिए, मैंने भी जॉब रिजाइन करके अब मैं घर आ गया। बट मैंने जो जिस टाइप से मैं hacking करता था, मुझे पता था कि हैकर hacking कैसे करते हैं, सारे प्रॉब्लम्स मुझे पता, सारे ट्रिक मुझे पता थे, बड़े बड़े ट्रिक्स मुझे पता थे। उसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेके मैं आया VGM security. उसको बनाने का मोटिव यही था कि जो ब्लैक हैट hackers हैं उनको पकड़ना बहुत मुश्किल होता है, उनका काम ही बस होता है आपको परेशान करना, आपसे पैसे हटना। मैंने बड़े बड़े केसेस सॉल्व करे जो ब्लैक हैट hacker बीस बीस करोड़ रुपए मांगे हैं रिश्वत के रिश्वत के रूप में। अगर आपको इसको सही करना है तो बीस करोड़ चाहिए, अदरवाइज हम सॉल्व नहीं करेंगे। तो मैंने VGM security बनाया, VGM security वेल टेस्टेड है, काम भी करता है, काफ़ी कंपनी चार सौ ज़्यादा लोग यूज़ भी कर रहे हैं। हम कॉमर्शलाइज नहीं गए, बट जब भी जाएंगे धमाका करेंगे मार्केट में। बस पेटेंट और कॉपीराइट का हम लोग वेट कर रहे हैं। और रिसेंट मुझे काशी गौरव सम्मान के थ्रू एक cyber security में अमूल्य योगदान के लिए मुझे अवार्ड मिला था। वो भी सहयोग करूँ तो अटल इंक्यूबेशन सपोर्ट के सहयोग से ही हो पाया, क्योंकि अटल इंक्यूबेशन सेंटर ने मुझे एक ऑफिस स्पेस दिया, यहाँ पे मुझे फंडिंग सपोर्ट दिया और टीम बनाने में मुझे हेल्प किया। और सबसे बड़ी बात, मेरे जो मेंटर हैं श्री पी वी राजीव सर, उन्होंने मुझे इन मतलब स्टार्टिंग से लेकर एंड तक मुझे हेल्प किया, फंडिंग प्रोसेस में, टीम बनाने में, पेटेंट रजिस्ट्रेशन में भी उन्होंने ही हेल्प किया मुझे। मैं बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ा हूँ। अब मेरा जो मेरी कंपनी VGM security बेसिकली सिर्फ ब्लैक हैट hackers के लिए ही काम करती है। जो ब्लैक हैट hacker जो आपकी वेबसाइट को सिक्योरिटी, आपके पैसे को हानि पहुंचाना, आपकी आपकी न्यूड वीडियो कॉल, जिसमें अभी लेटेस्ट चल रहा है न्यूड वीडियो कॉल, जिसमें क्या करते हैं न्यूड वीडियो कॉल बना के आपको ब्लैक ब्लैकमेल किया जाता है। मैंने मोर देन पाँच सौ केसेस मैंने ऐसे सॉल्व करे हैं। उसमें छोटे छोटे बच्चे जो अठारह साल के, उन्नीस साल के, बीस साल के बच्चे जो फंस गए वीडियो कॉल के थ्रू, उनको मैंने बचाया। मैंने अभी तक मोर देन हज़ार से ज़्यादा cyber security केसेस सॉल्व किए, जिसमें से सबसे ज़्यादा जो केस मेरे पास रहा है सिर्फ nude video call, online cyber fraud, money fraud, इन सब चीज़ों को लेके रहा है। अभी मेरे पास मुझे डेली दस कॉल आते हैं, हस्बैंड वाइफ का मैटर, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का मैटर लेके। मैं इस कॉल को इग्नोर करता हूँ क्योंकि मेरा पैसा नहीं है। मैं पैसे से एक ethical hacker हूँ, मैं फिर से बोल रहा हूँ ethical hacker हूँ और फॉरेंसिक एक्सपर्ट हूँ। मैंने पढ़ाई बीटेक करी है एन आई टी रायपुर से, मैंने पीजी करा है आपकी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से फॉरेंसिक साइंस में।
विज़न एकदम क्लियर है कि आने वाले टाइम में आपको देख रहे हो कि नरेंद्र मोदी जी का जो विजन है डिजिटल, हब सब कुछ डिजिटल होते जा रहा है। जैसे कि जैसे सब कुछ डिजिटल होगा ना, सब वैसे भी साइबर फ्रॉड्स बढ़ते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे, वैसे साइबर क्राइम्स बढ़ते जा रहे हैं। तो उसी चीज़ को रोकने के लिए VGM security का विजन एकदम क्लियर है कि आने वाले टाइम में एकदम मतलब पहले जो हमारे जो कंपटीटर्स हैं, जो VGM security से और भी जो कंपनी है, जो बाहर की कंपनी है, उनके जो लाइसेंस है मोर देन दो लाख तीन लाख रुपए के लाइसेंस है, उनको कौन अफोर्ड करता है? इंडस्ट्रीज, बड़े बड़े बिजनेसमैन उनको अफोर्ड करते हैं। बट जो छोटे स्टार्टअप्स हैं, जो अभी स्टार्टअप्स कर रहे हैं, जो मीडियम क्लास में जो अपनी कंपनी छोटे छोटे स्टार्ट कर रहे हैं, तो उनको लाइसेंस देने के लिए मैंने VGM security कंपनी बनाई। VGM security क्या करता है, उनके जो टारगेट क्लाइंट्स हैं, एमएसएमईज हैं, स्टार्टअप्स हैं, ये सब छोटे छोटे क्लाइंट्स हैं। मैं बड़े बड़े इंडस्ट्रीज़ को टारगेट नहीं करता हूँ, उनको टारगेट करने के लिए खुद मुझे कॉन्टेक्ट करते हैं, फिर मैं उनको मैनुअल हेल्प करता हूँ। बट मेरा जो लाइसेंस है दो हज़ार रुपये से स्टार्ट होता है, मैं दो हज़ार रुपये का लाइसेंस भेजता हूँ, ईयरली चार्ज होता है। जबकि ये सेम इस फीस का जो लाइसेंस जो होता है दूसरी जो कंपनी दे रही है दो लाख ढाई लाख रुपए के चार्ज उनके हैं, जो सिर्फ बड़े बड़े इंडस्ट्रीज वाले ही ले पाएंगे। एंटरप्रेन्योर्स अगर अपनी बिजनेस स्टार्ट करना है, अपने स्टार्टअप्स को लेकर मार्केट में आना चाहता है, तो पहली बात तो उसको डिसाइड करना है उसका टारगेट कस्टमर कौन है। ऐसा नहीं है कि किसी कॉपी कैट प्रोडक्ट उठाया मार्केट में आ गया, पहले वो डिसाइड कर ले उसका टारगेट कस्टमर कौन है, इनोवेटिव है कि नहीं है। ऐसा नहीं है कि अमेजोन भी अमेजोन की तरह खुद की ई कॉमर्स वेबसाइट बना ली, स्टार्टअप उसको बना ली, तो उसको स्टार्टअप नहीं कहते हैं, या फिर कोई भी चाय का ठेला बना ले तो उसको स्टार्टअप नहीं कहते हैं, ठीक है। स्टार्टअप जनरली वो होता है जो किसी बड़े प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेके आता है, बड़े प्रॉब्लम का सोल्यूशन। फॉर एग्जाम्पल के लिए अमेजोन जब अपने मार्केट में जिस टाइम आई तो एक बड़े प्रॉब्लम को सॉल्व की कि ऑनलाइन शॉपिंग घर पे प्रोडक्ट भेज देंगे। और भी बहुत सारे ऐसे कंपनीज हैं जो बड़े बड़े प्रॉब्लम को सॉल्व की। अगर आपके पास ऐसा कुछ प्रॉब्लम है तो उसको लेके आइए, उस पर रिसर्च करिए, टीम बनाइए, काम करिए उस पर। उसके बाद सबसे पहले तो अगर आपको लगता है कि आपको हेल्प की ज़रूरत है, फंड की ज़रूरत है, टीम की ज़रूरत है, ऑफिस की ज़रूरत है, तो अपने नियरेस्ट किसी इंक्यूबेशन सेंटर से विजिट करिए। वो आपको हेल्प करेंगे टीम बनाने में, आपको फंडिंग में हेल्प करेंगे, और भी जो गवर्नमेंट की जो स्टार्टअप्स की पॉलिसी है उससे आपको कनेक्ट करेंगे, तो इसमें आपको बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा। आपको आपके पास फंड नहीं है तो भी इंक्यूबेशन सेंटर से विजिट करिए, इंक्यूबेशन सेंटर आपको बहुत हेल्प करेगा। जैसे मुझे तो उन्होंने incubation centre, Atal incubation centre ने मुझे एंड टू एंड हेल्प किया, जैसे कि या फिर पेटेंट रजिस्ट्रेशन कह लो, या फिर फंडिंग का कह लो, या फिर टीम बनाने में कह लो, या फिर ऑफिस कह लो। आप इस ऑफिस हमारा देख रहे हो आईआईटी बनारस यूनिवर्सिटी के इस बिल्डिंग में, तो मुझे बहुत अच्छा हेल्प मिला है। तो अगर आप अच्छा कुछ कर रहे हो तो करो उसको, क्योंकि कभी किसी चीज़ का अंत नहीं होता है, हर आखिरी चीज़ उसकी शुरुआत ही होती है।